बिहार के डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी आमतौर पर बहुत सौम्य होते हैं, बड़े ही प्रेम से अपनी बातें कहते हैं, लेकिन अब एक बात उन्होंने बहुत ही स्पष्ट कर दी है, राहुल गांधी की मुश्किलें वो बढ़ाने वाले हैं। क्यों? क्योंकि राहुल गांधी जिस तरीके से लगातार कहते आए हैं जिनका सरनेम मोदी है वो सभी चोर हैं, इसको लेकर आपत्ति जताते हुए अब सुशील कुमार मोदी ने ये कह दिया है कि राहुल गांधी क्या कहना चाहते हैं, जिनका सरनेम मोदी है क्या वो सारे चोर हैं, और इसको लेकर क्या वो मुझ पर भी प्रहार कर रहे हैं। अब इसके लिए सुशील मोदी एक डिफेमेशन केस लेकर आएंगे। आपको ये बता दें, सुशील मोदी ने इसके इसको लेकर एक ट्वीट किया है, वो ट्वीट मैं आपको पढ़कर सुना दूं। Will file defamation suit against Rahul Gandhi for calling all Modi surname चोर। तो अब देखा देखने वाली बात यह हो गई कि सुशील मोदी ने यह कहा है एक दो दिन में ये मानहानि का दावा राहुल गांधी पर ठोकेंगे। वहीं एक और प्रहार उन्होंने किया है, दूसरा प्रहार ये किया है कि राहुल गांधी लगातार ये कहते आए हैं कि चौकीदार चोर है, लेकिन बिहार में ज्यादातर पासवान जाति के जो लोग होते हैं ज्यादातर वही चौकीदार होते हैं। तो राहुल गांधी के कहने का क्या मतलब है, जितने चौकीदार हैं जो पासवान जाति के हैं क्या वो सारे चोर हैं? इसको लेकर भी मामला गरमा सकता है, क्योंकि आपको पता है कि बिहार में जो राजनीति होती है वो जात के मुताबिक राजनीति होती है और उसी मुताबिक वोट पड़ते हैं। तो कहीं ना कहीं एक, एक, एक लिमिटेड जात के वोटर्स को यहां पर साधने की भी कोशिश उनकी होगी। और साथ ही साथ ये कोई नया मामला नहीं है जब राहुल गांधी ने अभी हाल फिलहाल में ये कहा हो, काफी समय से राहुल गांधी ऐसा कहते आए हैं कि चौकीदार चोर है या फिर मोदी जो सरनेम वाले हैं वो चोर होते हैं। इसको लेकर भी सवाल सुशील मोदी पर यह उठेंगे कि इतना पुराना मसला है, चुनाव के ऐन पहले दूसरे चरण का चुनाव हो रहा है, उसके ऐन पहले ये मुद्दा उठाने का या फिर डेफेमेशन केस डालने का मतलब क्या है? क्या ये वोटर्स को साधने की कोशिश नहीं है?